Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number six. Using prime factorization method find which of the following numbers are perfect squares. तो आपको फाइंड करना है कि इनमें से कौन सा नंबर है जो perfect square है और by prime factorization method. Okay, तो चलिए पहले सॉल्व करते हैं, स्टार्ट करते हैं 189 से सॉल्यूशन। तो 189 का यदि हम करेंगे फैक्टराइजेशन तो क्या मिलेगा? देखिए 189 जो है 9 से कैंसिल आउट हो जाएगा। देखिए जितना ही बड़े नंबर से करेंगे ना उतना जल्दी हो जाएगा फैक्टराइज। तो हम यदि 9 से करते हैं तो देखिए नाइन टू जा एटीन एंड नाइन वन जा नाइन, ट्वेंटी वन आएगा। थ्री से करेंगे सेवन आएगा, सेवन से करेंगे वन आएगा। मीन्स हमने फैक्टराइज कर लिया है 189 को इतना। और थ्री इंटू थ्री, ये जो नाइन है उसको हम लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री इंटू ये वाला थ्री एक है इंटू ये सेवन है। तो कहने का मतलब कि हमने 189 को फैक्टराइज कर लिया है three into three into three into three seven sorry. तो यहाँ पर जो है देखिए थ्री पेयर बन गया है यहाँ पे, यहाँ पे थ्री का पेयर, पेयर और सेवन का पेयर नहीं बना है, इसलिए 189 is not a perfect square. तो मतलब कि 189 कैंसिल हो गया। अब करते हैं 225। अब यहाँ पर हम इसको फैक्टराइज करेंगे तो फाइव से ले जाएंगे पहले, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू बचा ट्वेंटी फाइव हो गया, फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी फाइव होता है, फोर्टी फाइव आ गया। फिर से ले जाएंगे फाइव से तो फाइव नाइन जा आ जाएगा फोर्टी फाइव, और नाइन तो पता ही है थ्री से जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री थ्री जा नाइन, और सॉरी वन आ जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पर टू ट्वेंटी फाइव जो है फैक्टराइज हो गया थ्री इंटू थ्री, पहले ये लिखिए नीचे वाला three into three into five into five. यहाँ देखिए पेयर बन गया है थ्री का और फाइव का पेयर बन गया है, इसका मतलब कि two twenty five is a perfect square, this is a perfect square. Okay great. अब यहाँ नेक्स्ट करना है 2048। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, इस नंबर को करने के लिए बहुत बड़ा लाइन खींचना पड़ेगा, लेकिन यदि हम चाहेंगे तो छोटे में कर सकते हैं क्योंकि इसमें टू जो है बहुत सारे आएंगे। तो इसीलिए क्या करना है कि पहले एट से कर लीजिए, एट से करेंगे तो छोटा हो जाएगा, तीन चार पार में पांच बार में हो जाएगा। तो एट से करेंगे तो एट टू जा सिक्सटीन, चार बचा फोर्टी फोर हो गया, एंड एट फाइव जा फोर्टी एंड फोर्टी एट हो जाएगा, फोर्टी एट होगा तो एट सिक्स जा फोर्टी एट। फिर से करेंगे एट से, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, वन बचा सिक्सटीन और एट टू जा सिक्सटीन। फिर से एट से ले जाएंगे तो एट फोर जा थर्टी टू, फोर से ले जाएंगे फोर जा फोर, मतलब कि टू जीरो फोर एट का जो फैक्टराइजेशन हो जाएगा वो होगा ये। एट का लिखेंगे पहले तो मिलेगा हमें two into two into two. अब इस एट का लिखेंगे, देखिए हम हर एट का लिख रहे हैं यहाँ पर फैक्टराइज करके, ठीक है। यहाँ पर जो एट है उसको लिखेंगे हम यहाँ पे two into two into two तीन बार, फिर ये वाला एट है फिर इसको लिखेंगे यहाँ पर Two into two into two, फिर ये वाला फोर है तो लिख लेंगे यहाँ पर टू इंटू टू। अब देखिए यहाँ पेयर बन रहा है कि नहीं, तो एक पेयर ये बना, ये पेयर बना, ये पेयर बना, ये पेयर बना और ये पेयर बन गया, लेकिन ये टू का पेयर नहीं बना है, तो एक पेयर छूट गया है। It means 2048 is not a perfect square, this is not a perfect square. Great. तो देखिए यहाँ पर 2048 को यदि हम फैक्टराइज करते ऐसे तो क्या होता, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह बार हमें करना पड़ता, जो कि बहुत लेंदी हो जाता, इसलिए हमने एट से कर लिया तो सिंपल हो गया, राइट। तो ऐसे आप भी क्या करिएगा एग्जाम में, नहीं तो आप फंस जाएंगे बीच में, लंबा करते रह जाएंगे और प्रॉब्लम हो जाएगी। ओके, 343, यदि हम इसका करेंगे फैक्टराइजेशन तो सेवन से जाएगा ये डेफिनेटली, और सेवन से यदि ले जाएंगे तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट कितना बचा, सिक्स बचा फिफ्टी थ्री हो गया, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन हो जाएगा, सेवन वन जा सेवन। यहाँ पर आप देख रहे हैं बिल्कुल ही सेवन सेवन का पेयर बन रहा है, लेकिन एक सेवन का पेयर नहीं बन रहा। It means 343 is also not a perfect square, this is also not a perfect square. Okay, अब करते हैं 441 का। यहाँ पर हम देखिए फोर फोर यदि ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, फोर फोर एट और वन नाइन, यदि डिजिट्स को ऐड करते हैं तो क्या मिलेगा, नाइन मिलेगा। नाइन मिल रहा है, इसका मतलब कि नाइन से डिवाइड हो जाएगा, तो नाइन से डायरेक्टली डिवाइड कर लीजिए, छोटे में हो जाएगा, ठीक है। तो नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स होता है, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव होता है, नाइन सिक्स जा नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, फोर वाले जाइए, थर्टी सिक्स होगा तो एट्टी वन हो जाएगा और नाइन नाइन जा eighty one means forty nine आ जाएगा। अब यहाँ पर हम सेवन से ले जाएंगे, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन एंड सेवन जा सेवन। अब यहाँ पर हम forty four four hundred forty one को लिख सकते हैं हम यहाँ पर थ्री इंटू थ्री इंटू ये सेवन इंटू सेवन। देखिए पेयर बन रहा है यहाँ पर, थ्री का पेयर बन गया, सेवन का पेयर बन गया, इसका मतलब कि four hundred forty one is a perfect square, this is a perfect square number. Okay, now अब करना है 2916। अब यहाँ पर हमें देखना है, देखिए यहाँ पर 16 जो है 4 से कैंसिल आउट हो जाएगा, इसीलिए पूरा नंबर जो है 4 से कट जाएगा। तो 4 से कटाते हैं पहले, तो फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, एक बचा इलेवन हो गया, और फोर टू जा एट, और थ्री बचा थर्टी सिक्स हो गया, और फोर नाइन जा thirty six, seven hundred twenty nine. अब ये जो है एट से कैंसिल आउट हो जाएगा, सॉरी नाइन से, नाइन से ले जाइए, तो नाइन से यदि ले जाएंगे, क्यों नाइन से ले जा रहे हैं, क्योंकि ये जो है ऐड करने पे क्या आएगा, नाइन ऐसा नंबर आएगा जो नाइन से डिवाइड हो जाएगा। देखिए सेवन टू क्या हो गया, सेवन टू नाइन हो जाएगा और नाइन नाइन एटीन हो जाएगा, एटीन जो है नाइन से कट जाता है, इसलिए हम नाइन से ले जाएंगे। तो नाइन सेवन जा, सॉरी नाइन एट जा सेवेंटी टू होता है और नाइन वन जा नाइन, मीन्स एटी वन आ गया और फिर नाइन से ले जाएंगे तो नाइन नाइन जा एट्टी वन, फिर नाइन से करेंगे तो नाइन जा नाइन। मतलब यहाँ पर देखिए हम लोग ऐसा क्यों किए नाइन से, क्योंकि इसको नाइन से नहीं करते थे थ्री से करते ना तो करते रह जाते, बहुत लंबा चला जाता, इसलिए सिंपल करने के लिए ऐसा किया मैंने। तो अब हम इसको लिख लेंगे इसके फैक्टर्स को सामने, तो 2916 के फैक्टर्स क्या होंगे, पहला होगा फोर को करेंगे तो फोर का मिलेगा टू इंटू टू, फिर नाइन का करेंगे ये वाला तो मिलेगा आपको थ्री इंटू थ्री इंटू इस वाले नाइन का करेंगे तो मिलेगा थ्री इंटू थ्री, इस वाले नाइन का करेंगे तो मिलेगा इंटू थ्री इंटू थ्री। अब देखिए कि पेयर बन रहा है कि नहीं, इसका पेयर बन रहा है, इसका भी बन रहा है, इसका बन रहा है, इसका भी बन रहा है, मतलब 2916 is a perfect square number. Great. अब करते हैं eleven hundred twenty, eleven thousand twenty five का, यहाँ पे कर लेते हैं इलेवन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे करेंगे हम फाइव से पहले या ट्वेंटी फाइव से कर सकते हैं एक्चुअली, तो ट्वेंटी फाइव से करते हैं। ट्वेंटी फाइव से ले जाएंगे यदि हम तो वन हंड्रेड टेन में ले जाना पड़ेगा, और ट्वेंटी फाइव फोर क्या होता है हंड्रेड, तो हंड्रेड हो जाएगा तो ये पूरा इतना चला जाएगा, तो कितना बचेगा टेन बचेगा, और टेन और टू मिलकर के हो जाएगा वन हंड्रेड टू। फिर से यदि हम ले जाएंगे ट्वेंटी फाइव से तो फोर बार में जाएगा और फिर टू बचेगा, और टू मिलकर के फाइव से कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब ये फोर फोर्टी वन आ गया तो ये नाइन से कट जाएगा बिल्कुल ही, नाइन से कटाएंगे तो कितना मिलेगा नाइन थ्री जा हो गए नाइन फोर जा थर्टी सिक्स एंड नाइन नाइन जा एटी वन, क्योंकि एट बचेगा एटी वन हो जाएगा और नाइन नाइन जा एटी वन मीन्स फोर्टी नाइन बचेगा। अब यहाँ पर सेवन से ले जाएंगे तो सेवन सेवन जा forty one, forty nine and seven जा सेवन, मतलब कि अब ये जो है नंबर इसको हम लिख सकते हैं फैक्टर्स के फॉर्म में ऐसे फाइव इंटू फाइव, इसका वाला हो गया फाइव इंटू फाइव, फिर नाइन का लिखेंगे तो ये मिलेगा थ्री इंटू थ्री इंटू ये सेवन सेवन हो जाएगा यहाँ पर सेवन इंटू सेवन। अब देखिए पेयर बन गया यहाँ पर फाइव का, थ्री का और सेवन सेवन का। इसका मतलब कि ये जो इलेवन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव है ये perfect square है, तो this is a perfect square number. Three five four nine इसका चेक करते हैं, तो हमें कुछ इरेज करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पर इधर पहले जो नंबर था उसको इरेज कर लेता हूँ, ठीक है, ओके ग्रेट। अब यहाँ पर मैं सॉल्व कर लेता हूँ थ्री फाइव फोर नाइन का, तो यहाँ पर है थ्री फाइव फोर नाइन। अब इसको हम किससे डिवाइड करेंगे, इसको पहले ले जाएंगे हम थ्री से, तो थ्री से हो जाएगा थ्री वन जा थ्री और ये हो जाएगा थ्री वन जा थ्री, टू बचा ट्वेंटी फोर हो गया एंड थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री थ्री जा नाइन, इलेवन एटी थ्री आ गया। अब ये जो है थ्री से फिर से कैंसिल आउट हो जाएगा, ओके सॉरी थ्री से कैंसिल आउट नहीं हो पाएगा क्योंकि यहाँ पर ऐड करने पे ऐसा नंबर नहीं आ रहा है जो थ्री से कट जाए, क्योंकि देखिए वन वन टू हो गया, टू और एट टेन हो गया, टेन और थ्री थर्टीन हो गया, थर्टीन जो है थ्री से नहीं कटता, therefore it will not be, माने कैंसिल नहीं हो सकता थ्री से। तो करेंगे क्या यहाँ से, अब करेंगे हम सेवन से, एक्चुअली सेवन से हो जाएगा एक्चुअली। तो सेवन वन जा सेवन कितना बचा, फोर बचा फोर्टी एट हो गया एंड सेवन सिक्स जा फोर्टी टू होता है, फोर्टी टू, तो कितना बचा सिक्स बचा सिक्सटी थ्री हो गया और सेवन सिक्स जा सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री होता है। अब यहाँ पर वन सिक्सटी नाइन को लिख सकते हैं थर्टीन से, थर्टीन थर्टीन जा क्या होता है वन सिक्सटी नाइन होता है, फिर यहाँ थर्टीन से ले जाएंगे तो वन आ जाएगा। मतलब कि इसके जो फैक्टर्स होंगे वो हो जाएंगे, इसी का आगे लिखते हैं, ये हो जाएगा three into seven into thirteen into thirteen. और यहाँ आप देख पा रहे हैं कि थ्री का और सेवन का पेयर नहीं बन पा रहा, लेकिन थर्टीन का बन गया है यहाँ पर। ओके, तो कोई बात नहीं है, सबका पेयर बनना चाहिए। तो three thousand five hundred forty nine का भी मतलब कि this is also, this number is also not a perfect square. Okay, तो हमने देख लिया क्या क्या perfect square है आपका। ये 225 perfect square है, 441, 2916 and 11025, these are perfect square numbers. तो इस क्वेश्चन में समझ गए होंगे कि कैसे निकालना है। Thank you so much for watching. अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर करिए और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर करिएगा। Thank you so much for watching again, bye.